Hello students, welcome to Doubtnut. तो गाइज हम स्टार्ट करेंगे आज एक बिल्कुल नया lesson, that is light shadows and reflections. तो आपका इलेवेंथ चैप्टर है ये एनसीईआरटी बुक का, और हम इसके बारे में आज डिस्कस करने वाले हैं क्या होता है LIGHT, क्या होते हैं SHADOWS और रिफ्लेक्शन। तो आज थोड़ा बहुत Introduction देखेंगे और हमारा टॉपिक है आज का LIGHT के बारे में बात करेंगे, प्लस कुछ ऑब्जेक्ट्स के बारे में बात करेंगे कि LIGHT उनमें से कैसे पास होती है। तो अभी नहीं समझ में आ रहा है तो कोई बात नहीं है, क्योंकि अभी हम डिस्कस करेंगे। चलो फिर स्टार्ट करते हैं। तो आप अगर सपोज़ अपनी पढ़ाई कर रहे हो या फिर अगर किसी भी रूम के अंदर बैठे हुए हो तो आप अपने अराउंड क्या-क्या चीज़ें देख रहे देख सकते हैं। तो अगर इसी अभी मैं बात करूं इसे वीडियो की, तो उसमें हम देख लेते हैं हमें क्या-क्या नज़र आ रहा है। तो मैं देख रही हूँ मुझे क्या-क्या दिख रहा है। एक लैपटॉप नज़र आ रहा है, वॉल क्लॉक नज़र आ रहा है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, प्लांट है, एक मग है। और आप ऐसे ही अपने आसपास देखो कि आपको अपने आसपास क्या-क्या चीज़ें नज़र आ रही हैं। तो हो सकता है आपके आसपास बुक्स हों, नोटबुक्स हों, <clears throat> वॉल क्लॉक होगा और LIGHT लगी हुई होगी, और जो भी चीज़ें होंगी आप उसकी एक लिस्ट बनाओ कि क्या-क्या चीज़ आपको अपने आसपास दिख रही है। तो अभी तो आपको वो चीज़ ईज़िली नज़र आ रही है, ईज़िली विजिबल है, बट अगर क्या करें, मैं कर दूं लाइट्स ऑफ, तो अगर लाइट्स ऑफ कर देंगे तो क्या आपको उसी तरीके से वो सारी चीज़ें नज़र आएंगी जैसे पहले नज़र आ रही थी? अभी आप जो भी चीज़ ऑब्जर्व कर पा रहे थे, LIGHT ऑफ करने के बाद भी उतनी ही क्लियरली नज़र आ रही थी वो चीज़ें? क्लियरली नज़र नहीं आ रही थी तो, या फिर बिल्कुल ही नज़र नहीं आ रही थी, क्या रीज़न है बताएंगे? तो आपको पता ही है कि जब हम लाइट्स ऑन करते हैं तो हमें सारे ऑब्जेक्ट्स नज़र आते हैं, बट अगर मैं लाइट्स को ऑफ कर रही हूँ तो ऑफ करने के बाद मुझे कोई भी ऑब्जेक्ट नज़र नहीं आता अपने आसपास। यानी हमें इससे क्या चीज़ समझ में आ सकती है? इससे हम ये समझ सकते हैं कि किसी भी चीज़ को अगर हमें देखना है तो उसको देखने के लिए हमें किसकी ज़रूरत है? LIGHT की ज़रूरत है। और अगर LIGHT नहीं होगी तो हम उसके बिना, LIGHT के बिना किसी चीज़ को ऑब्जर्व नहीं कर सकते। हमने तो ये देखा था कि अगर हमें कोई चीज़ देखनी है तो हमें आइज़ की ज़रूरत है, बट आइज़ होने के बाद भी क्या हम डार्कनेस अगर हमारे आसपास है तो क्या किसी चीज़ को देख सकते हैं? नहीं। तो देखने के लिए हमारी बॉडी में तो आइज़ होनी चाहिए, प्लस हमारे सराउंडिंग्स में LIGHT भी होनी चाहिए, तभी हम इजीली किसी चीज़ को ऑब्जर्व कर पाएंगे या कोई चीज़ हमें विजिबल हो पाएगी। किसकी वजह से? LIGHT की वजह से। और LIGHT के बारे में डिस्कस करते हैं आ-, आज, क्योंकि हमारे चैप्टर में LIGHT SHADOWS AND REFLECTION है, तो पहले LIGHT के बारे में बात करेंगे कि LIGHT कैसे इंपॉर्टेंट है, कैसे काम करती है या कैसे LIGHT किसी चीज़ को हमें ऑब्जर्व कराने में हेल्प करती है। चलो बट क्या करेंगे, पहले करेंगे क्विज।
LIGHT से रिलेटेड तो LIGHT के बारे में सबको पता ही है और अभी थोड़ा बहुत हमने डिस्कस भी किया है। तो पहले क्वेश्चंस देखेंगे, थ्री क्वेश्चंस हैं and you will get thirty seconds for each question. Let's get started. We are unable to see things in the dash. तो कब हम चीज़ों को देख नहीं पाते हैं? LIGHT में, डार्कनेस में, सन में या फिर बल्ब में। Next question, we see objects because of. तो अगर हमें किसी चीज़ को देखना है, हम ऑब्जेक्ट्स कैसे देखते हैं? वाटर से देखते हैं, LIGHT से देखते हैं, क्लाउड से या फिर none of these. Last question, dash and dash are two sources of light. तो इनमें से कौन से दो सोर्सेज हैं LIGHT के? टॉर्च या कैंडल, लैंप या कर्टन, टॉर्च या टेबल या फिर कैंडल या फिर कर्टन। चलो आंसर डिस्कस करते हैं फिर। We are unable to see things, तो हम चीज़ों को कब नहीं देख पाएंगे? चीज़ों को तब नहीं देख पाएंगे जब डार्कनेस होगी। तो डार्कनेस में चीज़ों को हम नहीं देख सकते। तो डार्क मुझे कहाँ नज़र आ रहा है? मैं देख रही हूँ डार्क मुझे नज़र आ रहा है ऑप्शन बी में। सन और बल्ब को कैंसिल करेंगे, so the correct answer is dark. तो we are unable to see things in the dark. Next, we see objects because of. तो कोई भी ऑब्जेक्ट अगर हम देखते हैं तो किस वजह से देखते हैं, क्या रीज़न है कोई भी चीज़ हमें नज़र आ रही है? क्या वाटर रीज़न है किसी भी चीज़ को देखने का, LIGHT रीज़न है, क्लाउड्स रीज़न है या फिर नन ऑफ these. तो हमें पता है रीज़न अगर जिससे मुझे कोई चीज़ नज़र आ रही है, विजिबल है कोई चीज़, तो that is LIGHT. तो LIGHT अगर है तो हम चीज़ों को, ये किसी भी ऑब्जेक्ट को ऑब्जर्व कर सकते हैं।
Lastly dash and dash are two sources of light. तो इनमें से कौन सी दो सोर्सेज हैं LIGHT की, यानी LIGHT कहाँ से निकलेगी? अभी तक तो हम यही देख रहे थे कि LIGHT हमें चीज़ों को देखने में हेल्प करती है, बट वो LIGHT कहाँ से आएगी? LIGHT कहाँ से आ रही है? तो LIGHT आ रही है टॉर्च एंड कैंडल से। तो लैंप और कर्टन लैंप से आ सकती है बट कर्टन से नहीं आएगी, इसलिए हम कैंसिल करेंगे। अगेन यहाँ पर कर्टन दिख रहा है तो हम कैंसिल कर रहे हैं। और सी में टेबल है जो कि अपने अंदर से LIGHT नहीं निकालती, तो इसीलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option A, torch and candle. तो ये दोनों हमारे LIGHT के सोर्सेज हो सकते हैं। बट क्या LIGHT के सोर्सेज सिर्फ इतने ही होते हैं? क्या सिर्फ कैंडल और टॉर्च से ही हमें LIGHT दिख सकती है? पहले तो हमने बात करी कि हमें किसी भी चीज़ को देखना है, किसी भी चीज़ को ऑब्जर्व करना है, या फिर चीज़ें हमें विजिबल तब होंगी जब LIGHT प्रेजेंट है। तो LIGHT के प्रेजेंट होने से, LIGHT के प्रेजेंट होने से तो हमें चीज़ें नज़र आ रही हैं, बट वो LIGHT कहाँ से आ रही है? तो LIGHT आती है अपने सोर्सेज से। तो क्या है वो? है सोर्सेज ऑफ LIGHT. LIGHT के सोर्सेज हैं तो लिख देते हैं। और LIGHT के सोर्सेज अभी हमने क्या देखे? हमने देखा टॉर्च है और कैंडल है। क्या और कोई सोर्स हो सकता है जिससे हमें LIGHT मिल सकती है? तो कैंडल हो सकती है। तो दिस इज आवर टॉर्च, ये है कैंडल। तो टॉर्च और कैंडल हमें मिल रही है, ये सोर्स है हमारे LIGHT के। बट आपके घर में क्या कैंडल और टॉर्च का इस्तेमाल किया जाता है LIGHT को एमिट कराने के लिए या LIGHT पूरे कमरे को LIGHT करने के लिए? किस चीज़ का यूज़ कर रहे हैं आप लोग? तो हम किसका यूज़ करते हैं? हम यूज़ कर लेते हैं ट्यूब लाइट्स का। तो ट्यूब लाइट्स होती हैं, बल्ब्स होते हैं घर में ताकि LIGHT हमें मिल सके। तो बल्ब्स हो सकते हैं, बल्ब का यूज़ कर सकते हैं, ट्यूब लाइट का यूज़ कर सकते हैं। बट ये तो हुई मैन मेड चीज़ें जो हमने बनाई हुई हैं, टॉर्च बनाए हुए हैं, ट्यूब लाइट्स हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं LIGHT करने के लिए। आपके फ़ोन में टॉर्च होती है। <clears throat> क्या नेचुरल सोर्स भी है LIGHT का कोई हमारे पास, या फिर ये मैन मेड सोर्सेज ही हैं? <coughs> तो LIGHT का जो नेचुरल सोर्स है दैट इज़ सन। तो जो हमारे पास नेचुरल सोर्स है LIGHT का दैट इज़ सन। तो सन से हमें ये LIGHT मिलती है। तो पहले के ज़माने में जब ये नहीं हुआ करते थे, टॉर्च नहीं होते थे, कैंडल्स नहीं होती थी, बल्ब्स नहीं होते थे, तो लोग कैसे LIGHT मिलती थी? क्या पहले के लोग देखा ही नहीं करते थे, उनको कोई चीज़ नज़र ही नहीं आती थी? तो क्योंकि ये चीज़ें नहीं थी, बट हमारे पास एक नेचुरल सोर्स प्रेजेंट था LIGHT का, दैट इज़ सन। तो सन जब निकलता था तो दिन के टाइम में वो लोग सारे काम कर लिया करते थे और रात के लिए कोई काम नहीं छोड़ते थे। बट इसके बाद फिर लोगों ने क्या किया और, अ, इन्वेंशंस करे जिससे हम रात को भी देख सकते हैं। तो ऐसे सब्सटेंसेस का इन्वेंशन किया, ऐसे हमारे डिवाइसेस का इन्वेंशन किया जिससे हम रात को भी LIGHT को एमिट करा सकते थे और रात में भी अपना काम कर सकते थे। तो फिर बहुत सारी और चीज़ें डिस्कवर हुई जिनसे हम देख सकते हैं LIGHT को या LIGHT को एमिट करा सकते हैं। तो LIGHT हमें कहाँ से दिख रही है? LIGHT हमें मिल रही है इन सारी चीज़ों से। तो जो ऑब्जेक्ट्स ऑब्जेक्ट्स दैट एमिट LIGHT, तो ऑब्जेक्ट्स जो LIGHT को एमिट करते हैं आर नोन एज, तो ऐसे ऑब्जेक्ट्स को हम बोलते हैं ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स। क्या बोलते हैं? तो दीज आर ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स. तो ये होते हैं ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स जो अपने अंदर से LIGHT को निकाल सकते हैं, यानी वो LIGHT के कोई सोर्स बन सकते हैं। तो उनके अंदर से LIGHT निकलेगी, उनके अंदर से LIGHT निकलेगी तो हम चीज़ों को ऑब्जर्व कर लेंगे ईजिली। तो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स की लिस्ट बहुत लंबी हो सकती है, हम देख सकते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें अपने अंदर से LIGHT निकाल सकती हैं। फ़ोन्स में भी हम देखते हैं, फ़ोन में टॉर्चेस होती हैं, नहीं तो स्क्रीन से ही LIGHT निकलती है जिसकी वजह से हम स्क्रीन को देख पाते हैं, बैक LIGHT होती है उसमें। तो जो भी अपने अंदर से LIGHT निकालेगा उसको हम बोलेंगे ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स। चलो अब हमें बताना है इस वाले एक्टिविटी में कि कौन-कौन सी जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो ल्यूमिनस हैं। बता देंगे भाई, सर्कल करना है ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स को। तो मैं आपको थोड़ा टाइम दे रही हूँ, जल्दी से देखो कौन-कौन से ऑब्जेक्ट्स ल्यूमिनस हैं। यानी ल्यूमिनस का मतलब क्या होता है कि अपने अंदर से LIGHT एमिट कर सकते हैं, उनके अंदर से LIGHT निकल सकती है। तो बता दो फटाफट से कौन-कौन से ऑब्जेक्ट्स ल्यूमिनस हैं। तो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स बहुत इजीली हम फिगर आउट कर सकते हैं। मोबाइल फ़ोन एक ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है क्योंकि अपने अंदर से LIGHT को एमिट कर सकता है, मैन मेड है, बट एक नेचुरल ल्यूमिनस सोर्स या नेचुरल ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट जो हमारे पास है दैट इज सन। फिर टॉर्च हमारा ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट हो जाएगा और बल्ब ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट हो जाएगी। बाकी हमारे पास ये जो है शूज़ ल्यूमिनस नहीं है क्योंकि अपने अंदर से LIGHT नहीं निकालते। एप्पल भी ल्यूमिनस नहीं है और टेबल भी ल्यूमिनस नहीं है। तो हमारे यहाँ पर फोर ऑब्जेक्ट्स ल्यूमिनस होते हैं और ल्यूमिनस का मतलब याद रखना है। अब तक समझ आ गया होगा कि ल्यूमिनस का मतलब होता है जो अपने अंदर से LIGHT एमिट कर सकते हैं, LIGHT अपने अंदर से निकाल सकते हैं। क्या हम ल्यूमिनस हैं? क्या ह्यूमंस ल्यूमिनस होते हैं? क्या हमारे अंदर से LIGHT निकलती है? नो, हमारे अंदर से LIGHT नहीं निकलती। तो ऐसे ऑब्जेक्ट्स जिनके अंदर से LIGHT नहीं निकलती, they are non luminous objects. तो हम क्या हैं? नॉन ल्यूमिनस हैं।
तो जिनके अंदर से LIGHT नहीं निकलेगी उनको हम नॉन ल्यूमिनस बोल देंगे, और जिनके अंदर से निकल रही है तो वो तो है ही ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स। चलो, तो एक टर्म अभी हमने नई सीखी, दैट इज ल्यूमिनस। और किसके लिए इस्तेमाल कर रहे थे? उसके लिए इस्तेमाल कर रहे थे जो कि अपने अंदर से LIGHT को निकालेगा। चलो, अब LIGHT भी है हमारे पास, हमारे पास आईज भी हैं, और जो चीज़ हमें देखनी है वो भी है हमारे पास। ये तीनों चीज़ें हैं। सिर्फ आईज अगर हमारे पास हैं और LIGHT नहीं है तो भी हम चीज़ को देख नहीं पाएंगे, है ना। और अगर हमारे पास LIGHT भी है और हमारे पास आईज भी हैं बट कोई ऑब्जेक्ट नहीं है तो हम फिर नहीं देख पाएंगे। तो हमें इन तीनों चीज़ों की ज़रूरत है अगर हमें प्रॉपरली किसी चीज़ को देखना है तो। LIGHT की भी ज़रूरत है हमें, आइज़ की भी ज़रूरत है, और किसकी ज़रूरत है? किसी भी ऑब्जेक्ट को जिसको हमें देखना है। तो इन सब चीज़ों की हमें क्या है, नीड है अगर किसी भी चीज़ को मुझे देखना है। बट अब ये क्या मैकेनिज्म है, क्या प्रोसेस है जिससे LIGHT के प्रेजेंट होने से हम चीज़ों को देख पा रहे हैं, और LIGHT अगर नहीं है तो देख नहीं पा रहे, क्या रीज़न है भाई? तो सपोज़ ये है मेरी सोर्स ऑफ LIGHT, सन, जहाँ से आ रही है LIGHT मेरी। तो ये LIGHT आ रही है मेरे ऑब्जेक्ट पर, तो ये आकर मेरे ऑब्जेक्ट को करेगी स्ट्राइक। अब ऑब्जेक्ट क्या करेगा, उस आई हुई LIGHT को दोबारा से रिफ्लेक्ट कराएगा। क्या करा, रिफ्लेक्ट कराया LIGHT को। तो LIGHT जब रिफ्लेक्ट होके हमारे आईज तक आएगी तब हम किसी चीज़ को देख पाएंगे और उसको समझ पाएंगे कि yes this is a flower. तो जो भी चीज़ हम देखते हैं हम उसे देख के पहचान जाते हैं कि मैं कंप्यूटर को देख रही हूँ या मैं बुक को देख रही हूँ या मेरे हाथ में पेन है। तो जब हम किसी चीज़ को देखते हैं तो हमें देखकर पता लग जाता है कि ये चीज़ ये है, क्योंकि जब हम उस चीज़ को देखेंगे तो देखने के बाद एक सेंसेशन होती है ब्रेन में और ब्रेन रिकॉग्नाइज कर लेता है उस चीज़ को। बिना देखे हम नहीं कर सकते, ये चीज़ नहीं पता कर सकते। तो क्या होगा, LIGHT आकर किससे टकराएगी, आकर टकराएगी हमारे ऑब्जेक्ट से, जिस ऑब्जेक्ट को भी हमें देखना है। और फिर वो ऑब्जेक्ट अपने ऊपर से LIGHT को रिफ्लेक्ट बैक करा के, दोबारा रिफ्लेक्ट करा के हमारे आईज़ में पहुंचा देगा। और जब तक हमारे आईज़ में वो रेज नहीं आएंगी हमें वो चीज़ नज़र नहीं आएगी। तो अगर अभी आप अपने रूम में बैठे हैं तो आपको जितने भी ऑब्जेक्ट्स नज़र आ रहे हैं वो सारे ऑब्जेक्ट्स अपने अंदर से LIGHT को रिफ्लेक्ट करा रहे हैं, तभी वो ऑब्जेक्ट हमें नज़र आ रहा है। जो भी ऑब्जेक्ट LIGHT को रिफ्लेक्ट नहीं कराएगा यानी एब्जॉर्ब कर लेगा, LIGHT को अगर एब्जॉर्ब कर रहा है, सपोज वो रिफ्लेक्ट नहीं करा रहा, जो भी LIGHT उसके पास आ रही है तो हम उस ऑब्जेक्ट को नहीं देख पाएंगे। तो डार्कनेस में बिल्कुल यही होता है, डार्कनेस में LIGHT नहीं है तो ऑब्जेक्ट्स रिफ्लेक्ट किसको करेंगे, जब ऑब्जेक्ट्स रिफ्लेक्ट ही नहीं कर रहे तो रिफ्लेक्ट नहीं कर रहे तो हमें वो ऑब्जेक्ट नज़र नहीं आ रहा है ना। तो बहुत इजी मैकेनिज्म है। तो क्या है मैकेनिज्म बोल सकते हैं इसको, इधर लिख देते हैं साइड में क्या है ये, that is mechanism of vision. तो ये है मैकेनिज्म किसका, विजन का। यानी हम किसी चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो कैसे देखेंगे? जब कोई भी ऑब्जेक्ट LIGHT को अपने अंदर से रिफ्लेक्ट कराएगा तो उसके रिफ्लेक्ट करने से हमें वो चीज़ नज़र आ जाएगी, एज सिंपल एज दैट। और जो अपने अंदर से रिफ्लेक्ट नहीं कराएगा वो हमें देखने को नहीं मिलेगा, जो कि डार्कनेस में होता है। चलो अब कुछ ऑब्जेक्ट्स हैं हमारे पास, तो पहले इन ऑब्जेक्ट्स को आप सबने देखा ही होगा। ये हैं glasses, this is cellophane sheet. तो सेलोफिन शीट है जो कि हम अपने नोटबुक्स या बुक्स को यूज़ करते हैं कवर करने के लिए। फिर this is a glass sheet, सिर्फ ग्लास शीट है ये, और मुझे नज़र आ रही है आइस। तो ये सारी चीज़ें आप सबने देखी होंगी अपनी डेली लाइफ में। क्या कोई चीज़ कॉमन है इन सारे ऑब्जेक्ट्स में? क्या ऐसी कोई प्रॉपर्टी इन ऑब्जेक्ट्स में प्रेजेंट है जो कि हम पता लगा सकते हैं इनको देख के? क्या प्रॉपर्टी है? सब क्या है, कलरलेस हैं, किसी के पास कलर नहीं है। और, और क्या प्रॉपर्टी हो सकती है? तो लिख देते हैं दे आर कलरलेस, कोई कलर नहीं है इनके पास। और क्या प्रॉपर्टी हो सकती है? हम इन ऑब्जेक्ट्स के आर पार देख सकते हैं, we can see through these objects. तो अगर मैं ग्लास अपने आंखों के सामने रखूं तो मैं ग्लास के आर पार देख सकती हूँ, जो भी ग्लास के पीछे है वो मुझे ईजिली नज़र आ जाएगा। ऐसी अगर सेलोफिन शीट या ग्लास शीट या आइस रख रही हूँ तो ईजिली मैं जो उसके पीछे चीज़ें प्रेजेंट हैं उसे आसानी से देख पाऊंगी। तो यानी क्या है, we can see through these objects. तो जो भी ऑब्जेक्ट्स हमारे पास हैं हम इनके थ्रू देख सकते हैं। तो ये कोई बैरियर क्रिएट नहीं कर रहे हैं हमारे देखने में। अगर ग्लास प्रेजेंट है मेरे सामने तो मैं उसके बाद भी जो ग्लास के पीछे चीज़ें हैं उनको देख सकती हूँ। ऐसे ही ग्लासेस में भी यही होगा और आइस के आर पार जो भी चीज़ होगी उसको हम इजीली देख सकते हैं। तो ऐसे ऑब्जेक्ट्स जिनके आर पार हम देख सकते हैं उनको हम बोलते हैं Transparent ऑब्जेक्ट्स। क्या बोलते हैं हम उन्हें? बोलते हैं कैसे ऑब्जेक्ट्स? तो दीज या such objects are known as transparent. तो जिनके आर पार हम देख सकते हैं, यानी ऐसे ऑब्जेक्ट्स को हम बोल देते हैं Transparent ऑब्जेक्ट्स।
चलो इसी बेसिस पे नेक्स्ट चीज़ देखते हैं। तो अब मेरे पास कुछ ऑब्जेक्ट्स हैं, अगर मैं इनके थ्रू देखने की कोशिश करूँ तो क्या मैं क्लियरली देख पाऊंगी? अगर मेरे पास प्लास्टिक ग्लास है, मुझे दिखेगा, बिल्कुल दिखेगा, बट उतना क्लियरली नहीं दिखेगा जितना कि ग्लास के ग्लास से दिख रहा था, है ना। प्लास्टिक ग्लास से नहीं दिख रहा उतना। ऐसे ये पॉलिथीन है, तो पॉलिथीन का अगर मैं यूज़ करूं देखने के लिए तो भी उतना क्लियरली नहीं देख पाऊंगी। This is our sunglasses. तो सनग्लासेस ब्लैक कलर के हैं, तो ब्लैक सनग्लासेस के थ्रू अगर हम देखते हैं तो हमें ब्लैक ही नज़र आती हैं सारी चीज़ें, हम डिस्टिंग्विश नहीं कर पाते कलर्स में। देख रहे हैं हम बिल्कुल इजीली देख पा रहे हैं इनके थ्रू, बट प्रॉपर विजन नहीं मिल रही है हमें, यानी कि हो सकता है कलर डिफरेंट हो जाए, क्लियरली हमको नज़र ना आए, तो ये हो जाती है वजह। ये है प्लास्टिक ग्लास। उसके बाद मुझे यहाँ मिल रहा है वेजिटेबल ऑयल। तो वेजिटेबल ऑयल क्या होता है? वेजिटेबल ऑयल भी एक ऐसा ही सब्सटेंस है जिसके आर पार अगर मैं देखने की कोशिश करूं दिखेगा बट क्लियरली नहीं देख पाऊंगी। फिर this is our butter paper या ट्रेसिंग पेपर जो उसको बोलते हैं। तो बटर पेपर भी आपने देखा है कि बहुत थिन होता है, बट उसके थ्रू अगर हम देखें तो क्लियरली नहीं देख पाते, ऑल्दो देख पा रहे हैं बट क्लियर विजन हमें नहीं मिल रही है। तो पहले जब हमने बात करी कुछ ऑब्जेक्ट्स के बारे में तो हम देख रहे थे कि उन ऑब्जेक्ट्स से हम इजीली देख सकते हैं, उसके थ्रू इजीली चीज़ों को ऑब्जर्व कर सकते हैं। बट अब अगर हम क्लियरली नहीं देख सकते किसी ऑब्जेक्ट को, कोई भी चीज़ के थ्रू अगर हम क्लियरली नहीं देख पा रहे, तो such objects are known as translucent objects. तो ये हैं Translucent, Translucent ऑब्जेक्ट्स हो जाते हैं ये, क्योंकि हम इनके थ्रू देख तो सकते हैं बट क्लियरली नहीं देख पा रहे। लास्टली अब बता ही सकते हैं हम कि ऐसे ऑब्जेक्ट्स, ये जो हमारे पास चीज़ें हैं, दिस इज वुडन प्लैंक, चलो इधर ही लिख देते हैं वुडन प्लैंक है ये, और ये है ब्रिक वॉल, ब्रिक वॉल हो गई या फिर कोई बुक हो गई या फिर कार्डबोर्ड शीट। तो दिस इज कार्डबोर्ड शीट. अगर मैं इन चीज़ों के थ्रू देखने की कोशिश करूं तो क्या मैं देख पाऊंगी? ना तो क्लियरली देख पाऊंगी ना पार्शियली देख पाऊंगी, तो मुझे इनके थ्रू चीज़ें नज़र आएंगी ही नहीं। अगर कार्डबोर्ड शीट ऐसे अपने आगे रखूं, अपने आंखों के आगे, तो क्या उसके पीछे देख पाएंगे? बिल्कुल भी नहीं। बुक्स के आर पार भी नहीं देख पाएंगे। तो ये सारे ऑब्जेक्ट्स जिनके थ्रू हम नहीं देख सकते चीज़ों को, तो such objects are known as opaque.
ऑब्जेक्ट्स। तो ये ऑब्जेक्ट्स हैं ओपेक क्योंकि इनके थ्रू हम नहीं देख सकते बिल्कुल भी। तो ओपेक ऑब्जेक्ट्स की लिस्ट हम और लंबी कर सकते हैं। टेबल है, चेयर है, हमारा खुद का हाथ, अगर हाथ आंखों के आगे रख लेंगे तो नहीं देख पाएंगे। क्या देख पा रहे हैं अगर मैंने अपना हाथ रखा है अपने आंखों के आगे? नहीं, क्योंकि वो ओपेक है। बट अगर मैं रखूं अपने आगे कोई प्लास्टिक शीट या फिर अगर मैं क्या यूज़ कर रही हूँ, कोई ग्लास शीट रखूँ, तो ईजिली आप लोग देख पाएंगे। तो जो ऑब्जेक्ट्स के थ्रू हम नहीं देख सकते यानी उनसे LIGHT पास नहीं होगी, तो such objects are known as opaque objects. तो और हम लिस्ट ढूंढ सकते हैं, फाइंड आउट मोर ऑब्जेक्ट्स। और कौन-कौन से ऑब्जेक्ट्स ढूंढने हैं? Transparent जो हो, Transparent, translucent and opaque. तो लास्टली ओपेक ऑब्जेक्ट्स भी हमें, मतलब सबकी लिस्ट बनानी है। देखो अपने आसपास और क्या क्लासिफाई, कैटेगराइज करने की कोशिश करो कि वो ऑब्जेक्ट्स क्या ओपेक हैं, क्या Transparent हैं या ट्रांसलूसेंट हैं। तो अब हम देख लेते हैं कुछ और ऑब्जेक्ट्स, जैसे पेंसिल है, pencil view through the object. अगर पेंसिल के थ्रू मैं देखने की कोशिश करूं तो क्या देख पाऊंगी क्लियरली? नहीं, पेंसिल के थ्रू हम नहीं देख पाएंगे, पेंसिल के आर पार नहीं निक-, दिखेगा। तो पेंसिल क्या हो जाएगी? पेंसिल हो जाएगी एक opaque object. Rubber ball, rubber ball है मेरे पास, तो रबर बॉल, रबर बॉल के थ्रू देखने की कोशिश कर रही हूँ तो क्या नज़र आता है आपको? रबर बॉल से अगर देखें तो नो, रबर बॉल से भी हम नहीं देख सकते, तो रबर बॉल भी होगी ओपेक। फिर है शीट ऑफ राइटिंग पेपर। तो राइटिंग पेपर पे नॉट वेरी श्योर इन्होंने लिख रखा है क्योंकि पेपर डिपेंड करता है थिन होगा या फिर थिक पेपर है। तो सपोज हम बात कर रहे हैं कि थिन पेपर था, थिन शीट ऑफ पेपर था, तो हम इसमें लिख सकते हैं कि हमें नज़र तो आएगा बट क्लियरली नज़र नहीं आएगा, है ना। तो हम लिख देते हैं पार्शियली, तो थोड़ा थोड़ा नज़र आएगा, ठीक है, तो पार्शियली नज़र आएगा। तो इसलिए मैं ऐसे ऑब्जेक्ट को बोल दूंगी ट्रांसलूसेंट। तो मैं उसे ओपेक भी नहीं बोल सकती, उसको मैं Transparent भी नहीं बोल सकती क्योंकि मुझे क्लियरली नज़र नहीं आ रहा है। तो क्लियरली नज़र नहीं आ रहा <clears throat> तो उसको हम बोल देते हैं ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट। तो अब हम समझ गए हैं कि कैसे क्लासिफाई करना है बिटवीन दीज थ्री ऑब्जेक्ट्स। कैसे करेंगे? जिनसे LIGHT पास हो रही है और हम उनके थ्रू देख सकते हैं तो उनको हम बोल देंगे Transparent ऑब्जेक्ट्स। जिनके थ्रू थोड़ी सी LIGHT पास हो रही है, हम बहुत कम देख पा रहे हैं <clears throat> तो वो होते हैं ट्रांसलूसेंट। और जिनके थ्रू हम देख ही नहीं सकते बिल्कुल भी तो उनको हम बोल देते हैं ओपेक ऑब्जेक्ट्स।
चलो तो अब हमने नई टर्म सीखी है, ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट सीखा है और हमने Transparent, ट्रांसलूसेंट और ओपेक टर्म सीखी है। आप टेस्ट करो कि कितना याद है आपको, ठीक है। थ्री क्वेश्चंस आएंगे and you will get thirty seconds for each question. Dash objects, तो कैसे ऑब्जेक्ट्स अलाउ करते हैं LIGHT को उनके अंदर से पास होने देने के लिए और उनसे हम क्लियरली देख सकते हैं। We can see through these objects clearly. तो क्या है Transparent, ट्रांसलूसेंट, ओपेक या फिर wooden objects. Next question, translucent objects allow light pass through them. तो कौन से ऑब्जेक्ट्स अपने, या जो हम ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट्स की बात कर रहे हैं तो LIGHT को अपने अंदर से कैसे पास होने देते हैं? फुल्ली पास होने देते हैं, पार्शियली पास होने देते हैं, कंप्लीटली या फिर all of these. Opaque objects do not allow dash to pass through them. तो ओपेक ऑब्जेक्ट्स अपने अंदर से किसको पास होने नहीं देते? इलेक्ट्रिसिटी को, वाटर को, हीट को, LIGHT को, किसको पास होने नहीं देते? चलो तो आंसर डिस्कस करते हैं आप। अब हमें, हमने क्या देखा कि वो ऑब्जेक्ट्स जो LIGHT को अलाउ करेंगे उनसे पास हो जाए LIGHT और उनके थ्रू हम क्लियरली देख सकते हैं, तो such objects are transparent objects. तो Transparent आ जाएगा यहाँ पे, that is option A. Next, translucent objects allow light to pass through them. Translucent objects हम क्लियरली नहीं दिख सकते, तो LIGHT उनसे पास नहीं हो पाती फुल्ली, ना ही कंप्लीटली, तो थोड़ी LIGHT पास हो पाती है, तो इसलिए हम बोलेंगे पार्शली। तो LIGHT इनसे सिर्फ पार्शली पास हो सकती है और जब LIGHT पार्शली पास होगी तो उसको हम ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट बोल देंगे, that is option B. Lastly, objects do not allow dash to pass through them. तो ओपेक ऑब्जेक्ट्स अपने अंदर से LIGHT को पास होने नहीं देते, तो अपने अंदर से LIGHT को पास होने नहीं देते, तो ऑप्शन सी पे हमें LIGHT दिख रहा है और उसको करेक्ट आंसर कर देंगे।
तो फिर अगर हमें क्वेश्चन आता है एग्जाम में differentiate between transparent, translucent and opaque objects, तो बहुत इजीली कर लेंगे सब बच्चे, मुझे लग रहा है। तो Transparent जिनके अंदर से LIGHT पास होगी तो वो होते हैं Transparent, ट्रांसलूसेंट जिनके अंदर से LIGHT पार्शियली पास हो पाएगी तो ऐसे ऑब्जेक्ट्स को हम बोलते हैं ट्रांसलूसेंट, और जिनसे LIGHT पास होगी ही नहीं such objects are opaque objects. और ईजिली हम इनके एग्जाम्पल्स भी लिख देंगे, तो ग्लास लिख सकते हैं, सेलोफेन लिख सकते हैं। उसके बाद ट्रांसलूसेंट में हम क्या लिखेंगे, ट्रांसलूसेंट में हम लिख रहे हैं, चलो वाटर लिख देते हैं और ऑयल लिख देते हैं। लास्टली ओपेक में तो हम कोई भी चीज़ लिख सकते हैं, वुड लिख दो, पेन लिख दो, पेंसिल लिख सकते हैं, बॉटल लिख सकते हैं, बुक लिख सकते हैं। तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं ओपेक चीज़ों के। तो अब हमने समझ लिया है difference between the three, transparent, translucent and opaque. बढ़ते हैं अब अगले टॉपिक पे। ये क्या नज़र आ रहा है आपको बता दो जल्दी से। तो यहाँ पे कुछ बच्चे खड़े हुए हैं और बच्चों का क्या नज़र आ रहा है हमें, तो क्या बोलते हैं इसको? यस, हम लोग बोलते हैं शैडो। तो क्या देखने को मिल रही है हमें? शैडो नज़र आ रही है। तो जो कि एक और टॉपिक है हमारे चैप्टर का। तो LIGHT SHADOWS AND REFLECTION है, तो LIGHT के बारे में हमने बात कर ली, LIGHT कैसे पास होती है अलग अलग ऑब्जेक्ट से ये भी देख लिया। तो अब हम बात कर रहे हैं SHADOWS की। ये शैडो क्या होता है? तो क्या आप शैडो को देख के पता लगा सकते हैं किसी भी चीज़ का शेप? तो अगर मैं बोलूं कि ये क्या है तो आप बता सकते हैं। तो ये एक स्पून है, यहाँ हमें एक स्पून नज़र आ रहा है। चलो तो मैंने बोल दिया दिस इज़ अ स्पून। और अगर मैं इस सिचुएशन में देखूं या इस पिक्चर में देखूं तो हम इजीली मेक आउट कर सकते हैं कि दिस इज़ अ हैंड। तो ये हमें हैंड नज़र आ रहा है। तो क्या SHADOWS हमें किसी भी ऑब्जेक्ट का या किसी भी सब्सटेंस का शेप देखकर हम पता लगा सकते हैं कि क्या है वो? तो पता तो लगा सकते हैं हम, हैंड पता लग रहा है। और अगर आपको किसी और चीज़ का भी शैडो नज़र आया, हमने बच्चों का शैडो देखा तो भी हम पता लगा लिया हमने कि कुछ किड्स हैं जिनका शैडो बन रहा है। तो SHADOWS में हम देखते हैं कि जो भी ऑब्जेक्ट है या जो भी सब्सटेंस प्रेजेंट है उसका भी एक ब्लैक एंड वर्जन है, है ना, पूरा ब्लैक होता है और तो कुछ भी नहीं है। और शेप देख के हम इजीली पता लगा सकते हैं कि वो किस चीज़ का शैडो है। पता लगा सकते हैं कि नहीं? चलो देखो, क्या SHADOWS रिलायबल होते हैं? क्या हम SHADOWS को देख के किसी चीज़ का शेप पता कर सकते हैं कि क्या शेप है उसका? या फिर अगर मैं शैडो देख रही हूँ तो मैं बता सकती हूँ कि किस चीज़ का शैडो है।
देखते हैं। तो देखो भाई हाथ से हम क्या क्या बना सकते हैं, जैसे एनिमल बना लिया और फिर देखो अलग अलग एनिमल्स के फेसेस बन रहे हैं। तो क्या SHADOWS हमारे लिए रिलायबल हैं? तो हम क्या किसी शैडो को देख के बता सकते हैं कि किसका शैडो है? तो shadows are not always reliable. तो ये हमेशा रिलायबल नहीं होते, क्योंकि हम देख रहे हैं कि SHADOWS में हम कोई भी चीज़ फॉर्म कर सकते हैं किसी भी चीज़ का यूज़ करके, क्योंकि उसके अंदर तो सिर्फ एक आउटलाइन है, सिर्फ एक बाउंड्री है जिसको देख के हम पता कर सकते हैं, और वो हमेशा रिलायबल फैक्टर नहीं होता। प्लस कलर्स भी नहीं है, पूरा ब्लैक होता है, ब्लैक एंड होता है पूरा, तो उससे भी हमें पता लगाना बहुत मुश्किल होता है। तो shadows are not always reliable. अगर आप शैडो देख रहे हैं तो हमेशा आप शैडो पे भरोसा नहीं कर सकते। तो देखो कब कब कर सकते हो भरोसा और कब नहीं कर सकते, तो खुद ही ट्राई करेंगे कि SHADOWS कब कब रिलायबल होते हैं और कब रिलायबल नहीं होते, कब हम भरोसा कर सकते हैं SHADOWS पे और कब नहीं। तो What exactly are shadows? तो ये एग्जैक्टली SHADOWS होते क्या हैं? तो SHADOWS में क्या होता है, जब कोई ओपेक ऑब्जेक्ट प्रेजेंट है, तो अगर कोई ओपेक ऑब्जेक्ट है मेरे पास, वो ओपेक ऑब्जेक्ट के ऊपर अगर LIGHT पड़ रही है तो that opaque object when it when comes in contact with light तो बन जाता है शैडो। तो आप क्या हैं, हम ओपेक हैं खुद, हम अगर LIGHT के आगे आकर खड़े हो जाएं तो हम देखेंगे कि हमारा शैडो फॉर्म होने लगेगा, है ना। तो कोई और चीज़ LIGHT के आगे लेकर आ जाएंगे, कोई भी LIGHT का सोर्स है, टॉर्च के आगे लेकर आएँ या फिर कैंडल के आगे रखो या फिर ट्यूब LIGHT के आगे रखो, तो हम देखेंगे कि ओपेक ऑब्जेक्ट्स का शैडो बनता है। तो shadows are shadows are formed with opaque objects. तो ओपेक ऑब्जेक्ट से ही हम शैडो फॉर्म कर सकते हैं। तो किसी भी चीज़ का शैडो कैसा होता है, एक बाउंड्री होती है उस ऑब्जेक्ट की, उस सब्सटेंस की, और वो पूरी ब्लैक होती है। चलो, do you observe your shadow in dark room और at night where there is no light? तो अगर LIGHT ही नहीं होगी तो क्या हम SHADOWS ऑब्जर्व कर पाएंगे? बिल्कुल नहीं। तो SHADOWS फॉर्म होने के लिए LIGHT बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तभी तो अगर कोई LIGHT का सोर्स है उसके आगे मैं कोई भी ऑब्जेक्ट रखूं तो उसका फिर शैडो फॉर्म होने लगेगा। तो शैडो फॉर्म कर कर देखना है गाइस, शैडो कैसे फॉर्म होता है। तो एक LIGHT का सोर्स ढूंढो और सोर्स के आगे कोई भी चीज़ रखो और देखो उसका शैडो कहाँ बन रहा है, कहाँ बनता है शैडो।
कहीं पर भी बनने लगेगा, ऐसा हवा में मुझे शैडो नज़र आ जाएगा किसी भी चीज़ का? नहीं। तो शैडोज फॉर्म होने के लिए क्या चाहिए हमें? हमें हमेशा एक स्क्रीन चाहिए होती है और शैडो हमेशा स्क्रीन पर फॉर्म होता है। तो आप क्या कर सकते हो, इस तरीके से एक्टिविटी कर सकते हो अपने फ्रेंड्स के साथ या सिबलिंग के साथ। तो हमने देखा कि यहाँ पर टॉर्च है इस लड़की के हाथ में और टॉर्च से निकल रही है LIGHT, बट उस LIGHT को रोक कौन रहा है? ये पर्सन। तो सपोज दिस इज पहेली, ये है बूझो। तो पहेली के हाथ में है टॉर्च। तो पहेली के हाथ से जब टॉर्च का हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो टॉर्च से LIGHT निकली, बट टॉर्च की LIGHT किस पर पड़ी? बूझो पर पड़ी। तो बूझो का हम देख रहे हैं कि शैडो बनने लग गया। तो शैडो मुझे नज़र आ रहा है, बट किस पर नज़र आ रहा है? Shadows are always formed on a screen. तो एक स्क्रीन पर ही बनते हैं शैडोज। तो शैडोज के बारे में काफ़ी कुछ देख लिया हमने। हमने देख लिया कि शैडोज ब्लैक होते हैं, शैडोज सिर्फ आउटलाइन होती है, शैडोज हमेशा रिलायबल नहीं होते और शैडोज को बनने के लिए स्क्रीन की ज़रूरत होती है। एक स्क्रीन होगी तभी शैडोज इजीली बन पाएंगे। तो जल्दी से नोट डाउन कर लेते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ शैडोज। तो shadows are colourless, shadows are black in colour. चलो ब्लैक इन कलर लिख देते हैं। फिर उसके बाद शैडोज आर बाउंड्रीज, शैडोज हमें बाउंड्रीज प्रोवाइड करता है किसी भी ऑब्जेक्ट की। तो हम क्या कह सकते हैं? Shadows are not reliable, shadows are not always reliable, I should say हमेशा रिलायबल नहीं होते, कभी-कभी रिलायबल होते हैं। और क्या है शैडोज के बारे में? Shadows are always formed on a screen. तो ये एक स्क्रीन पर ही बनते हैं। तो शैडोज के क्या और कोई कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिनको हम देख सकते हैं? तो पहले करो शैडोज फॉर्म। शैडोज फॉर्म कर कर देखो, अलग-अलग उसके अंदर चेंजेस करो, कभी LIGHT कम कर कर देखो तो शैडो कैसा आ रहा है, LIGHT बढ़ा दी तो शैडो कैसा आ रहा है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि शैडोज रिलायबल इसलिए नहीं है क्योंकि ये परफेक्ट शेप नहीं बताते। तो अगर मैंने LIGHT के पास रखा है कोई ऑब्जेक्ट तो उसकी शैडो बड़ी बनेगी, बट अगर मैं उसे LIGHT से दूर लेकर जाऊंगी तो मेरी शैडो भी छोटी हो जाएगी, चाहे मेरा ऑब्जेक्ट कितना ही है। ऑब्जेक्ट का साइज़ तो चेंज नहीं हो रहा, ऑब्जेक्ट तो उतना ही है। अगर मैं बॉल ले रही हूँ बट बॉल को अगर मैं LIGHT सोर्स के पास लेकर जाऊंगी तो उसका शैडो बड़ा बनेगा, और अगर मैं LIGHT से दूर ले जाती जाऊंगी तो उसका शैडो भी छोटा छोटा और छोटा होता जाएगा। तो शैडो से हम परफेक्ट शेप का पता नहीं कर सकते, ना ही हम उसके बारे में और कुछ पता कर सकते हैं कि कलर कैसा है उसका। और शैडोज़ रिलायबल नहीं होते, और शैडोज़ को बनने के लिए हमेशा चाहिए होती है एक स्क्रीन। चलो तो कैरेक्टरिस्टिक भी देख लिए, तो फिर से कर लेते हैं एक हमारा लास्ट क्विज जिसमें हमें सारी चीज़ों के बारे में बात करनी है, सारी चीज़ों को टेस्ट करना है जो भी अभी हमने पढ़ा है। स्टार्ट करते हैं फिर। Which among the following is a non luminous object? तो इनमें से कौन सा ऑब्जेक्ट नॉन ल्यूमिनस है? Next question, dash are formed when an opaque object comes in the path of light. तो क्या बनता है अगर कोई ओपेक ऑब्जेक्ट LIGHT के पाथ के बीच में आ रहा है तो? Last question, which among the following gives information about shapes of the object? तो कौन हमें इंफॉर्मेशन बता सकते हैं ऑब्जेक्ट के शेप के बारे में? चलो अब आंसर डिस्कस करते हैं। Which among the following is a non luminous object? तो नॉन ल्यूमिनस वो होते हैं जो कि अपने अंदर से LIGHT नहीं निकालते हैं। तो अपने अंदर से LIGHT निकालने वाले कौन नहीं है? तो मून की भी LIGHT नहीं होती, प्लांट्स के पास भी LIGHT नहीं होती, और ह्यूमंस भी अपने अंदर से LIGHT नहीं निकालते। तो करेक्ट ऑप्शन है ऑल ऑफ दीज. तो ये सारे ही नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट हो जाते हैं, तो ऑप्शन डी करेक्ट है। Secondly, dash are formed when opaque objects comes in the path of a light. तो अगर कोई ऑब्जेक्ट LIGHT के पाथ के बीच में आता है तो क्या फॉर्म होता है? LIGHT फॉर्म होती है? नहीं। इलेक्ट्रिसिटी भी नहीं, शैडोज फॉर्म होती हैं। तो शैडोज फॉर्म होती हैं जब अगर कोई LIGHT का सोर्स है और उसके आगे कोई आ जाए तो उसका शैडो फॉर्म हो जाता है।
लास्टली इनमें से कौन सी चीज़ हमें ऑब्जेक्ट के शेप के बारे में बता सकती है? तो ऑब्जेक्ट का शेप थोड़ा बहुत हमें लगभग पता लग सकता है किस चीज़ से। साइज़ के बारे में तो पता नहीं कर सकते, बट हाँ शेप के बारे में कुछ हद तक पता कर सकते हैं। तो प्लांट्स से पता कर सकते हैं, ह्यूमन से पता कर सकते हैं, शैडोज से। तो यस, शैडोज का इस्तेमाल कर कर हम पता कर सकते हैं शेप किसी भी ऑब्जेक्ट का। बाकी सारे हमारे ऑप्शंस रॉन्ग हो जाएंगे और करेक्ट ऑप्शन है option C, that is shadows. चलो तो आज के लिए फिर इतना ही। हमने आज सिर्फ बात करी LIGHT के बारे में और SHADOWS के बारे में। अभी रिफ्लेक्शंस वाला पार्ट हमारा रहता है, नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे। और अगर आपको कुछ डाउट है इस चैप्टर से रिलेटेड, आज की क्लास से रिलेटेड, तो कमेंट्स में लिख देना। अभी जाने से पहले टाइम टेबल नोट करेंगे। डेली क्लासेस होती हैं आपकी three o'clock maths, four o'clock आपकी Maths होती है, थ्री ओ क्लॉक वैदिक Maths होती है, five o'clock science, six o'clock आपकी दोबारा से Maths की क्लास होती है और seven o'clock again science class होती है। ठीक है, तो टाइमली क्लासेस लेनी है, प्रॉपरली आपको टाइम के अंदर, क्लास के अंदर आना है और ऑब्जर्व करनी है क्लास, सब कुछ सुनना है ध्यान से ताकि आपके जो मार्क्स हैं क्विज में फुल मार्क्स आ सके, है ना। और क्या करना है, कल जब आप आएंगे क्लास लेने के लिए तो रिवाइज करके आएंगे लास्ट क्लास का, ताकि उसी पे बेस्ड हम आगे बात कर सकें। ठीक है, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Good bye guys.